हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब बेहतर होंगे दोस्तों, और सीटेट के लिए आप बेहतर तैयारी कर रहे होंगे क्योंकि आपका एग्ज़ाम धीरे-धीरे पास में आ रहा है। तो दोस्तों आज हम मॉक टेस्ट करने वाले हैं इस वीडियो में EVS का। दोस्तों ये आपका पेडागॉजी के क्वेश्चन भी मैंने इस वीडियो में लिए हैं और आपके एनसीईआरटी से रिलेटेड क्वेश्चन भी मैंने इस वीडियो में लिए हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक अध्यापिका की इच्छा है कि उसके छात्रों में वनस्पतियों के बारे में समझ व ज्ञान विकसित हो, इसके लिए उसे क्या करना चाहिए। अब स्टेटमेंट आपके दिए गए ऑप्शन है, इसमें से सही को चूज करना है। तो ए कह रहा है वह छात्रों से पौधों के नाम कंठस्थ करके परीक्षा मतलब कक्षा में बताने को कहे। तो दोस्तों जहाँ पे ये निगेटिव आपका टैग वर्ड है, जहाँ पे भी आपके किसी भी ऑप्शन में कंठस्थ आ जाए तो वो ऑप्शन निगेटिव होगा। बच्चों को आपका रोटेन सिस्टम से क्या करना है, फ्री करना है, कंठस्थ नहीं कराना है। उन्हें कॉन्सेप्ट इस तरीके से चीज़ों को समझाना है, बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। अगला क्या है, छात्रों को कहें कि वह विभिन्न प्रकार के पौधों के बारे में अपने माता-पिता से पूछे। सही हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं। छात्रों को अपने साथ विद्यालय के बगीचे में चलने को कहें तथा वहां पर सभी पौधों की पहचान करने को कहें। तो अब अगला भी पढ़ लेते हैं। छात्रों से कहें कि वह स्वयं वीडियो देखकर पौधों की पहचान करें। है तो ये भी सही, आपका ये भी सही, लेकिन बेस्ट ऑप्शन जो है दोस्तों इसमें क्या है, आपका सी सही हो जाएगा, क्योंकि बच्चा खुद से जिन चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व रहेगा वो चीज़ें वो जल्दी सीखेगा। तो बच्चा किसमें खुद से इन्वॉल्व है, किसमें ज़्यादा एक्टिव है, सी ऑप्शन में एक्टिव है। जब वो जाएगा और सभी पौधों को देखेगा, उनकी पहचान करेगा, अवलोकन करेगा, तो वो ज़्यादा सीखेगा। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या है। क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है कक्षा तीन के छात्रों को संचार के माध्यम यानी आपका कम्युनिकेशन से रिलेटेड चीज़ें पढ़ा रहा है, पढ़ा रही हैं एक शिक्षिका हैं फराह, ठीक है। उसमें रिसर्च, अपने छात्रों में रिसर्च यानी अन्वेषण को प्रोत्साहित करने के लिए कौन-कौन सी नीतियों का उपयोग करेंगी। अब एक कह रहा है छात्रों से कहेंगी कि वे संचार के माध्यमों के चित्र एकत्रित करें और उन्हें वर्गीकृत करें। चलिए अगला क्या है देख लेते हैं, सही लग रहा है। अगला क्या है, संचार के माध्यमों पर एक वीडियो दिखाएंगी। हाँ हो सकता है ये भी। सी कह रहा है छात्रों से कहेंगी कि वह संचार के माध्यमों पर अपने अनुभव बताएं और उस पर चर्चा करें, ठीक है। डी कह रहा है संचार के माध्यमों पर एक पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण करेंगी, कर सकती हैं, ये भी आपका सही है। लेकिन ऑप्शन क्या है हमारे पास, दो का ही दोस्तों, दो दो का ऑप्शन है, तो इसमें दो तो कैंसिल होने हैं और दो बेस्ट ऑप्शन जो हैं वो हमें सेलेक्ट करने हैं। तो छात्रों से कहेंगी वे संचार माध्यमों के चित्र एकत्रित करें, बिल्कुल हो सकता है, सही है ना। इसमें बच्चा क्या है, खुद से एक्टिव होगा, फोटो कलेक्ट करेगा, उन्हें वर्गीकृत यानी क्लासीफाई करेगा, तो बच्चा खुद से एक्टिव होगा, ये ऑप्शन आपका सही है। वीडियो के दिखाएंगी तो दोस्तों ये आपका थोड़ा सा गलत आंसर हो जाएगा। संचार के माध्यमों पर एक वीडियो दिखाएंगी मतलब ये अलग सा हो जाएगा, सी क्या कह रहा है, छात्रों से कहेंगी कि वह संचार के माध्यमों पर अपने अनुभव बताएं, ये आपका सही हो जाएगा सी। पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण करेंगी, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट आपका ए और सी है, तो ए और सी आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऐसा होता है दोस्तों पेडागॉजी में कभी-कभी सारे ऑप्शन सही लगते हैं तो उसमें क्या होता है, बेस्ट को सिलेक्ट करना होता है, तो बेस्ट हमारे ए और सी थे। क्या है अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जो साधन है जल के अभाव एवं इसके किसी क्षेत्र पर पड़ने वाले प्रभाव की चर्चा का सर्वोत्तम माध्यम है? कौन सा सबसे अच्छा मीडियम होगा किसी क्षेत्र पर जल के अभाव में पड़ने वाला जो प्रभाव है या इस तरीके की चीज़ें हैं, उसके लिए कौन सा साधन सबसे अच्छा होगा? पाठ्य पुस्तकें, श्रव्य साधन, विश्वकोश या समाचार पत्र की रिपोर्ट। तो इसमें दोस्तों आपका डी सही हो जाएगा। न्यूज़पेपर रिपोर्ट जो है हम कई जगह की अलग-अलग जगह की चीज़ें सीखते हैं, देखते हैं, उनके बारे में जानते हैं, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। समाचार पत्रों की रिपोर्ट्स अगर पढ़ें तो अच्छे से हम समझ सकते हैं, तो डी ऑप्शन सही है। अगला क्या है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कथन EVS में सहपाठी आकलन को परिभाषित करता है? ए कह रहा है यह शिक्षक एवं ज्ञानवर्धन पर विद्यार्थी के स्वयं के आकलन पर केंद्रित होता है। स्वयं के आकलन दोस्तों यानी ये असेसमेंट फॉर लर्निंग का हिस्सा है, ठीक है। अगला क्या है, यह विद्यार्थी के कार्य करते समय उसे केंद्रित होता है। सी कह रहा है विद्यार्थियों पर केंद्रित होता है। जब ए वह दूसरे विद्यार्थियों का आकलन जोड़ों में यानी पेयर में या समूह में कर रहे हो तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन सी हो जाएगा। सहपाठी आकलन को परिभाषित कौन करता है? विद्यार्थी दोस्तों इसमें केंद्रित होते हैं, और जब बच्चे जो है जोड़ों में या ग्रुप में बैठ के एक दूसरे चीज़ पर चर्चा करते हैं, जैसे किसी ने कहा ग्रुप में बैठे हैं और बच्चा कह रहा है, एक बच्चा दूसरे से कह रहा है कि ले मुझसे किताब और क्वेश्चन सुन, है ना, इस तरीके से, तो ये आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा। डी कह रहा है विद्यार्थियों में समूह में शिक्षा एवं प्रगति केंद्रित होता है, तो सी ही आपका परफेक्ट ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको इंपॉर्टेंट वीडियो EVS और सीडीपी मैथ इत्यादि की आपको मैं देता रहूँगा आपके सीटेट एग्जाम तक। और टारगेट है 130 प्लस। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स हैं, जितने भी छात्र हैं जो सीटेट दे रहे हैं इस बार, उनके 130 प्लस आए हमारे सबके सहयोग से, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला है कक्षा चार के अध्याय, उसमें फोर्थ में एक अध्याय दिया गया है, चैप्टर है दुनिया मेरे घर में। इस कहानी में यह कहानी जो है अक्षय के बारे में है, जो बताता है कि कैसे उसकी दादी ने उसे अनिल के घर कुछ भी खाने पीने के लिए मना किया है। दादी ने कहा है अक्षय से कि अनिल के यहाँ कुछ भी खाना पीना नहीं है।
इस कहानी से बच्चों को कौन सी महत्वपूर्ण शिक्षा मिलती है? अब बताइए, हमारे समाज में समानता और सामंजस्य का अस्तित्व, अगर समानता और सामंजस्य होती तो दोस्तों दादी मना क्यों करती? तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। जाति भेदभाव एवं अस्पृश्यता का अस्तित्व, यहाँ इनटचबिलिटी और कास्ट आपका जो डिस्क्रिमिनेशन है वो देखने को मिलता है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सी फिर भी देख लेते हैं, सांप्रदायिकता का अस्तित्व। यहाँ दोस्तों सांप्रदायिकता मतलब एक धर्म से दूसरे धर्म की बात जब होती है तो वहाँ पे सांप्रदायिकता और धार्मिक भेदभाव होता है। यहाँ पे सबसे बढ़िया आपका ऑप्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा, जाति भेदभाव एवं अस्पृश्यता का अस्तित्व है, इसलिए दादी ने अक्षय को मना किया अनिल के यहाँ खाने पीने से। अगला क्वेश्चन है, कक्षा तीन में हमारा भोजन एक चैप्टर दिया गया है नामक अध्याय को पढ़ाते समय शिक्षक जोसेफ हैं विद्यार्थियों से आपस में चर्चा करने को कहते हैं। क्या शिक्षक कहते हैं कि डिस्कस करो आपस में कि उन्होंने कल क्या खाया था, इस चर्चा का क्या उद्देश्य हो सकता है। एक कह रहा है ऑप्शन, अपने साथियों से साझा करना कि उन्होंने क्या खाया, ये तो उद्देश्य दोस्तों हो नहीं सकता है। किसी ने कुछ भी खाया हो बिना वजह क्यों कोई पूछेगा, तो ये उद्देश्य तो हो नहीं सकता है। भोजन की विविधता के पहलुओं को साझा करना, संतुलित आहार क्या है इसकी चर्चा करना, इसमें बैलेंस डाइट जैसी तो कोई बात नहीं की गई है। इसमें बच्चों से कहा गया है कि आप लोग डिस्कस करो कि क्या कल खाया है, साझा करना कि क्या खाना सामान्य है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, कोई इसका सेंस नहीं है। तो दोस्तों इसमें सही ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, भोजन की विविधता के पहलुओं को साझा करना यानी डाइवर्सिटी को समझना, क्या किसके घर में किस टाइप का भोजन बनता है, यानी किसने क्या खाया है, कल किसी ने किस किसी चीज़ की सब्जी खाई होगी, किसी ने दाल खाई होगी। तो इस तरीके से दोस्तों भोजन की जो डाइवर्सिटी है, आपकी विविधता है, उसको पहचानना, साझा करना, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन आपका है, हमें पके हुए भोजन को खुला या बिना फ्रिज में रखे लंबी अवधि के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा कारक पके हुए भोजन को बेकार करने के लिए जिम्मेदार है? कीट, विषाणु, फफूंद या जीवाणु? तो दोस्तों इसमें क्या ऑप, आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपका कीट, विषाणु और फफूंद। फफूंद इतनी जल्दी नहीं लगती है, तो इसमें क्या दोस्तों बैक्टीरिया बहुत जल्दी पनपते हैं, तो आपका जीवाणु राइट आंसर हो जाएगा। अगर खाने को आपने खुला छोड़ दिया या फ्रिज में नहीं रखा तो कुछ समय बाद दो चार छः घंटे बाद क्या होता है, आपका खाने का टेस्ट बदल जाता है, यानी उसमें जो है जीवाणु पनप जाते हैं। तो राइट जवाब आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है पर्यावरण को बचाने की आवश्यकता के लिए कई आंदोलन हुए, कई मूवमेंट हुए हैं, उनको समर्थन भी मिला है। इसमें से आपको बताना है किसने 1970 के चिपको आंदोलन में निर्णायक भूमिका निभाई है। तो आपका बाबा आमटे, राजेंद्र सिंह, आपका मेधा पाटकर या सुंदरलाल बहुगुणा। तो इसमें आपका जो दोस्तों आपका राजेंद्र सिंह है, इनको भारत का जल पुरुष कहा जाता है, यानी वाटर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। इन्होंने वाटर कंजर्वेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जल संरक्षण अभियान चलाया है। तो यहाँ पे आपका चिपको आंदोलन के लिए दोस्तों सुंदरलाल बहुगुणा राइट जवाब हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्या है, अगला क्वेश्चन आपका है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, छत पर वर्षा के पानी का संरक्षण करके, यानी आपका वर्षा का पानी जो होता है उसको छत पर संरक्षण करके, उसको संरक्षित करके भौम जल यानी ग्राउंड वाटर को पुनः आवेशित यानी रिचार्ज किया जाता है। इस पारंपरिक विधि का प्रयोग किस स्टेट में किया जाता है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और बिहार। तो हम जानते हैं दोस्तों पानी की जो दिक्कत है ना तो आपके मध्य प्रदेश में ज़्यादा है, ना आपका पंजाब में है, ना आपका ज़्यादा बिहार में है। अगर पानी की कोई ज़्यादा दिक्कत है तो राजस्थान के अंदर है। तो राजस्थान जो होगा दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ क्या होता है, लोग अपनी छत पे पानी को कलेक्ट कर लेते हैं, जिससे भौम जल जो है ग्राउंड वाटर को पुनः रिचार्ज किया जाता है। ये विधि आपकी राजस्थान के अंदर अपनाई जाती है, पारंपरिक विधि है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे दोस्तों आपके लिए काम करने का और ज़्यादा हौसला मिलता है और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं हम। अगला क्या है, चेराओ नृत्य जो है, व्यक्ति बांस की डंडियों को पकड़कर पेयर में एक दूसरे के आमने सामने ज़मीन पर बैठते हैं। जैसे ढोल बजता है, बांस को ज़मीन पर पीटा जाता है। अब जो डांस करने वाला होता है नर्तक, बांस की डंडियों के अंदर और बाहर पैर रखते हैं, कूदते हैं और उसकी ढोल की ताल पर नाचते हैं, डांस करते हैं। अब बताओ ये चेराओ नृत्य जो है ये कहाँ से संबंधित है? मणिपुर, मिजोरम, असम, उड़ीसा। तो इसका जो दोस्त, दोस्तों राइट जवाब हो जाएगा वो आपका मिजोरम हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलेंगे कल और धुआंधार क्वेश्चंस के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।